कल यानी 9 जून 2022 को गंगा स्नान दशहरा पर्व मनाया जाएगा। लोग मन लगाकर पूरी निष्ठा से इसका पालन करते हैं। खासकर महिलाओं की बात करें तो उनके लिए पूजा इत्यादि नित्य क्रम में शामिल है। लगभग सभी महिलाएं या लड़कियां सप्ताह में एक या दो उपवास रख ही लेती हैं और नियमों के साथ उनका पालन भी करती हैं। अब सवाल यह आता है कि व्रत के बीच में अगर पीरियड आ जाए तो ऐसे में क्या किया जाए। बता दें कि ये बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम है जिसका सामना हर रोज़ लगभग तीन में से दो लड़कियों को करना ही पड़ता है। दिन भर भूखे रहकर सारे नियमों का पालन करने के बाद शाम के वक्त या पूजा के समय महामारी आ जाने से मूड का बिगड़ जाना लाजमी है। लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि ऐसे में आपको व्रत भंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, मासिक धर्म के समय महिलाओं को पूजा पाठ इत्यादि करने से मना किया जाता है। पहले के ज़माने में तो नियम और भी कड़े होते थे। इस ज़माने में पीरियड के समय में महिलाएं ज़मीन पर चटाई बिछाकर सोती थीं, किसी कार्य में भाग नहीं लेती थी, यहाँ तक कि रसोई घर में भी उन्हें जाने से मना किया जाता था। हालांकि बदलते ज़माने के साथ लोगों की सोच भी बदली है। पहले की अपेक्षा समाज में इन चीज़ों को लेकर जागरूकता भी बढ़ी है। ऐसे में अगर पीरियड आ जाता है आपकी पूजा के बीच में या व्रत के बीच में तो आपको उपवास तोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बाकियों से दूरी बनाकर सभी नियमों का पालन कर सकती हैं। पूजा पाठ से दूरी बनाकर अन्य नियमों का ठीक वैसे ही पालन करें जैसे सामान्य दिनों में करती हैं। इससे भी आपको व्रत का उतना ही पालन फल मिलेगा। यह प्रकृति का चक्र है, इसमें इंसान का कोई हाथ नहीं है, ना ही इसमें कुछ गलत भी है। देखिए, किसी भी कार्य या ईश्वर के प्रति आस्था इंसान के मन और विचारों से जुड़ा होता है। शरीर तो महज एक जरिया है, इसलिए पूरी मन और श्रद्धा से महामारी के दिनों में भी आप अपनी परंपराओं को बरकरार रखकर सभी नियमों का और कानूनों का पालन कर सकती हैं। सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि आपको पूजा और पूजा से जुड़ी हुई किसी भी सामग्री को छूना नहीं है। आपको दूर से ही मानसिक पूजा करनी है। आपको किसी मूर्ति को नहीं छूना है, सामग्री को नहीं छूना है, दूर से आप पूजा कीजिए। और अगर आप पूजा विधि कराना चाहते हैं तो आप अपने घर के किसी अन्य सदस्य से आप वो पूजा विधि संपन्न करा सकते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। और तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें, जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियोस के अपडेट आपको टाइम से मिलते रहें।